यहाँ पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन को प्रेस कर ले, जिससे कोई भी वीडियो आप मिस न करो। तो चलो शुरू करते हैं आज हम patiala salwar ki cutting करना। इसके लिए हमने ढाई मीटर कपड़ा ले लिया है और इस पे मैं आपको कटिंग बताऊंगी। और ये कटिंग इस तरीके से होगी जिससे आप किसी भी नाप की कटिंग आसानी से कर लोगे, वैसा मैं तरीका बताऊंगी। आपने बहुत सारी वीडियोस देखी होंगी, बट इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा, इसके बाद आपको किसी भी वीडियो की ज़रूरत नहीं होगी। तो इसके लिए मैं सबसे पहले कपड़े को खोल के दिखाती हूँ आपको कि ये कपड़ा हमारा इस तरीके से डबल फोल्ड है चौड़ाई में, ये देखिए, और लंबाई में हमें पूरा कपड़ा ऐसे ही फोल्ड कर लेना है और इसी तरीके से हम patiala salwar ki cutting करते हैं। ये देखिए पूरा कपड़ा हमने इस तरीके से हाफ में फोल्ड कर दिया है। और अब मैं आपको बताती हूँ कि हमें कैसे इसमें से कटिंग करने है सलवार को। तो सबसे पहले मैंने कपड़े को सीधा कर लिया है, जितना भी एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसे निकाल दिया है, लाइन बना दी है। और जो भी आपने बेल्ट बनानी है, बेल्ट में ढाई इंच प्लस कर लीजिएगा। तो यानी मुझे साढ़े सात बेल्ट बनानी है तो मैं दस इंच का यहाँ पे निशान लगाऊंगी बेल्ट के लिए, इस तरीके से, ये देखिए। और आपकी जो भी मेजरमेंट होगी आप उसमें ढाई इंच प्लस करके बनाइएगा बेल्ट, तो आप हर साइज़ की इस तरीके से कटिंग कर सकते हो। तो हम पहले इसकी कटिंग करके हटा लेंगे और इस वीडियो को कंटिन्यू देखिएगा, इससे आपको समझने में आसानी होगी। और इसमें ही आपको मिल जाएगी इसकी सिलाई की भी वीडियो कि हम इसे कैसे जोड़ेंगे। ये देखिए हमने पट्टी कट कर ली बेल्ट की, और इससे भी अगर आपको चौड़ाई चाहिए तो बाद में आप कपड़ा ऐड कर सकते हो, और इतनी चौड़ाई तैयार रखनी है तो ये आपका तैयार हो चुका है बेल्ट। अब हम घेरे के लिए सीधा फैब्रिक कट करेंगे, जिससे हमारी जो होती है चुन्नटें ज़्यादा बनती है और ये लुक पटियाला की तरह देता है। तो इसके लिए भी ऐसे ही फैब्रिक डबल फोल्ड आपका रहेगा और उसके ऊपर से आपने एक बार और इसे फोल्ड करना है, यानी फैब्रिक हमारा फोर फोल्ड हो गया ये। और जितने भी मोहरी तैयार रखनी है उसमें एक इंच ज़्यादा लेके आप इसकी चौड़ाई रखिएगा। ये देखिए हमने साढ़े सात इंच यहाँ पे रख लिया है क्योंकि हमें मोहरी साढ़े छः तैयार करनी है। तो इस तरीके से हम निशान लगाएंगे। और इसकी लंबाई के लिए हमें टोटल लेंथ में से बेल्ट हटा लोगे और चार इंच ज़्यादा रख लेना होता है मोहरी के लिए।
और दूसरी साइड में चार इंच माइनस कर लेना है और उसके बाद आपको यहाँ पर एक इंच प्लस कर देना है इस तरीके से हमारा
तो आप जिस भी लंबाई का बनाओगे उसमें से इसी तरीके से माइनस कर दीजिएगा बेल्ट को और चार इंच ज़्यादा ले लीजिएगा, क्योंकि मैं यहाँ पे चौड़ी वाली मोहरी बना रही हूँ तो तीन इंच की मोहरी बना रही हूँ, इसीलिए मैंने चार इंच कपड़ा एक्स्ट्रा रखा है।
फोर्टी फाइव इंच हो गया इस तरीके से। और हमें इसी को कटिंग कर लेंगे। देखिए ये जो फोर्टी फाइव इंच है ये मैंने एक्स्ट्रा क्यों लिया है वो भी मैं बता देती हूँ आपको, क्योंकि हम यहाँ पे जो है तीन इंच की पट्टी बनाने वाले हैं तो साढ़े तीन इंच हमारा यहाँ जाएगा।
और ये देखिए हमारी पैंतीस इंच है। मैंने अपना यहाँ पर लिख दिया है कि मुझे कितनी लेंथ लेनी है, मैंने कितना बेल्ट घटाया है।
तो ओके, और हाफ इंच हमारी सिलाई में जाएगी।
ये देखिए हमारा साढ़े तीन इंच नीचे चला जाएगा और हाफ इंच ऊपर सिलाई में चली जाएगी, तो बिल्कुल एक्यूरेट इकतीस इंच हमारा पे बचेगा यहाँ पे, और साढ़े सात की हमारी यहाँ पे बेल्ट लगेगी, तो हमारा परफेक्ट जो होगा साढ़े अड़तीस इंच का यहाँ पे सलवार तैयार हो जाएगा।
तो ये हमारा प्रॉपरली थर्टी वन इंच बच जाएगा। तो इस तरीके से है। चलिए फटाफट से हम इसकी कटिंग कर लेते हैं।
तो मैं इसकी कटिंग कर लेती हूँ, ये देखिए। तो हमारी ये दो पीस कट हो चुके हैं और इस तरीके से इसे अलग कर लेंगे। और इसके बाद हमें पोंचा कट करना है, जो भी हमारा चुन्नट बनानी है उसके लिए कपड़ा कट करना है। ये देखिए दो पीस हमारा तैयार है और इसे हम साइड में रख लेते हैं। और बहुत ही सिंपल होता है patiyala salwar ki cutting, नॉर्मल सलवार से भी ज़्यादा सिंपल होती है, इसीलिए कंटिन्यू आप वॉच कीजिएगा और आप इसे घर पे इस बार ज़रूर तैयार कर पाओगे। ये देखिए अब जो भी फैब्रिक बचा है ना हमारे पास, ऐसे ही हमें रखना है। और पहले मैं ऊपर से इक्वल कर लेती हूँ और उसके बाद हम एक साइड से आसन और लंबाई का निशान लगाएंगे। आसन जितनी भी तैयार रखनी है उसमें से बेल्ट हटा के हमें डेढ़ इंच प्लस कर लेना होता है। यही ट्रिक आप हर साइज़ पे आजमा सकते हो। तो मुझे सात तैयार रखनी है, मैंने डेढ़ इंच प्लस करके साढ़े आठ आसन ले लिया है और पैंतीस इंच हमारी लंबाई होगी, जो मैंने साइड का पीस कट किया था उसी समय आपको बताया था। तो हमने यहाँ पे पैंतीस का निशान लगा लिया और इस लाइन को हम यहाँ पे सीधा कर देंगे इस तरीके से। और जो भी फैब्रिक आपका बच रहा है ना, उससे आप यहाँ पे बेल्ट में और भी चौड़ाई ऐड कर सकते हो या फिर आप डोरी बना सकते हो। ये देखिए, और अभी हमें क्या करना है, उस साइड हमने वहाँ नीचे आसन दिया है और इस साइड हमें ऊपर आसन देना है, यानी क्रिस क्रॉस तैयार करना है। वही साढ़े आठ इंच हमारा आसन यहाँ पे निशान लगा लेंगे हम और वही पैंतीस इंच लंबाई हम यहाँ पे निशान लगा लेंगे। तो ये देखिए, और अभी हमें इन सबको मिला के इस तरीके से लाइन ड्रॉ करनी होती है, बट मैं यहाँ पे बता रही हूँ हमें यहाँ पे ढाई इंच, दो से ढाई इंच का एक निशान यहाँ पे लगा लो आप, जो कि हमारी नीचे प्लस होगी मोहरी में और मोहरी के लिए मार्जिन का काम करेगी। तो ये हमने ढाई ढाई का निशान लगाया और अभी हमें इस लाइन को सीधा कर लेना है। इन दोनों लाइन को मिलाने के बाद हम इसकी कटिंग कर देंगे और जो भी फैब्रिक एक्स्ट्रा होगा उसकी भी हम कटिंग कर देंगे। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही होगी और वीडियो समझ में आ रही होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लीजिएगा, जिससे मेरी कोई भी वीडियो सिलाई की आप मिस ना करो। और चैनल पे एक बार विजिट कीजिएगा, बहुत सारी वीडियोज यहाँ पे हैं जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकती है। तो ये देखिए हमने इसकी कटिंग कर ली और इसे सेंटर से इस तरीके से दो पार्ट में डिवाइड भी कर लेंगे हम। तो इस तरीके से हमारी ये चार कलियां तैयार हो चुकी है। ये देखिए, क्योंकि हमने डबल फोल्ड फैब्रिक रखा था इसीलिए ये चार कली तैयार हो चुकी है हमारी। और इसके बाद हमने यहाँ पे जो भी हमने कटिंग की है मैं आपको दिखा देती हूँ कि मैंने क्या-क्या कटिंग किया है। ये देखिए हमारा दो पोंचा तैयार हो गया साइड के लिए और ये देखिए हमारा बेल्ट भी तैयार हो चुका है। और बेल्ट की मैं यहाँ पे लंबाई बढ़ाऊंगी थोड़ी सी। तो ये देखिए हमने बेल्ट की लंबाई हल्की सी बढ़ा दी है और इसे 24 इंच तैयार कर लिया है डबल फोल्ड में। और अभी हम नेफा बनाएंगे, इसके लिए हमने 8 इंच पे एक निशान लगा दिया नीचे से और उससे 1 इंच नीचे एक निशान लगा दिया है, यानी 7 इंच पे। और इन निशानों को इस तरीके से ड्रॉ करेंगे।
और इसकी सिलाई भी हमें सेम ऐसे करनी होती है, सेंटर में हमें सिलाई नहीं करनी है। चलिए मैं इसको आपको करके बता देती हूँ।
मैं आ चुकी हूँ मशीन पे और अभी मैं आपको इसकी सिलाई करके बताती हूँ। देखिए इस तरीके से हम यहाँ तक सिलेंगे और इसके बाद हम इसे घुमाकर इस तरीके से सिलेंगे और सेम यही प्रोसेस हम इस साइड भी करेंगे। हमने यहाँ तक सिलाई की और फिर हमने इसे इस तरीके से फोल्ड कर दिया। और गाइज इस तरीके से आप पटियाले सलवार को जब स्टिचिंग करोगे ना तो बहुत ही आसान प्रोसेस में आप इसे सिलाई कर लोगे और आपको बहुत अच्छे तरीके से आ भी जाएगा। अब अभी हमें क्या करना है कि इस तरीके से इसे इस साइड फोल्ड करना है और इसे इस साइड फोल्ड करना है। फिर जो हमने स्पेस छोड़ा था, सॉरी जो भी हमने यहाँ पे छोड़ दिया था खुला सा भाग, वो जो होगा हमारा यहाँ पे हमारे डोरी के लिए बन जाएगा। तो चलिए हम इस तरीके से इसे सिलाई कर लेते हैं।
तो इस तरीके से हमने नेफे की सिलाई कर ली है और अभी मैं इसको बताती हूँ कि किस तरीके से हम डोरी डालने के लिए प्रॉपर नेफा बनाएंगे। तो हम हाफ इंच ऊपर से फोल्ड करेंगे और लगभग एक से डेढ़ इंच की इस तरीके से जितना भी हमने मार्जिन रखा है उतने पे इसको डोरी डालने के लिए सिलाई कर लेंगे। ये देखिए, और इस तरीके से हमें सिलाई कर लेनी है इसकी।
हमने इसकी सिलाई कर ली है और इसके बाद हमारा बेल्ट यहाँ पे तैयार हो चुका है और अभी मैं नीचे की कलियाँ ऐड करना आपको बता दूँगी। ये देखिए कितना ही प्यारा सा बेल्ट तैयार हो चुका है। I hope कि ये आपको समझ में आया हो। कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट कीजिएगा। ये देखिए हमने यहाँ पे ले लिया है, यहाँ पे कली ले ली है एक और यहाँ पे हमने पोंचा ले लिया है और इनको इस तरीके से ऐड करेंगे हम। देखिए सीधे साइड से सीधे साइड को मिला के इसके ऊपर हम सिलाई कर लेंगे। दूसरी साइड भी सेम हम यही प्रोसेस करेंगे, इस तरीके से हम सिलाई करेंगे और इसे इस तरीके से खोल देंगे। तो चलिए हम दोनों कलियों को यानी कि चारों कलियों को ऐसे सिल लेते हैं। हमने यहाँ पे कलियों को जोड़ लिया है और इसके बाद ये दो पीस तैयार हो चुकी है और कितना ही ज़्यादा घेर तैयार हुआ है अभी आप देख सकते हो। और अभी हमें यहाँ पे आसन की सिलाई कर लेनी है। सीधे पे उल्टा पल्ला रख दिया हमने और दोनों आसन सिल लिया। तो जब हमने दोनों आसन की सिलाई इस तरीके से कर ली तो यहाँ पे देखिए हम इसे सीधा कर लेते हैं। और अभी मैं आपको बताती हूँ कि किस तरीके से हम पटियाला सलवार या फिर कोई भी सलवार में फ्रिल कैसे बनाते हैं। तो हमें यहाँ पे बेल्ट को बिल्कुल बराबर रख लेना है। और देखिए पहले सबसे पहले हमें इस तरीके से एक एक इंच के प्लेट उठा के एक एक इंच की दूरी पे देनी है। और इस तरीके से आप करते जाइएगा जब तक कि ये बेल्ट के बराबर ना हो जाए। और हाँ, अगर आपको लास्ट में बेल्ट ऐड करने में कभी भी ऐसा हो कि कम या ज़्यादा हो तो एक दो फ्रिल को खोल दीजिएगा या फिर एक दो फ्रिल बना दीजिएगा और इसे बेल्ट के इक्वल कर दीजिएगा। और अगर आप प्रॉपर वीडियो देखना चाहते हो प्लेट बनाने की तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप चेकआउट कर लीजिएगा। I hope कि उस वीडियो में आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाए। तो ये देखिए दोनों साइड से इस तरीके से मैं अंदाजे से कर रही हूँ यहाँ पे प्लेटिंग। तो इस तरीके से हम प्लेट देते जाएंगे और इस पे सिलाई करते जाएंगे। ये देखिए, और एक ही बार में हम इस तरीके से बेल्ट को ऐड कर सकते हैं। और देखिए कितना ही प्यारा सा यहाँ पे हमारा दोनों साइड इक्वल बेल्ट तैयार हो गया। और जब हम इसकी सिलाई कर लेंगे ना अलग से, तो अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर से बेल्ट को ऐड भी कर सकते हैं इस तरीके से उल्टा करके। आप चाहो तो इसे बेल्ट ऐड करते हुए भी यहाँ पे चुन्नटे दे सकते हो या फिर चुन्नटे दे के बेल्ट ऐड कर लो। चलिए तो मैं बताती हूँ आपको कि किस तरीके से हम फ्रंट में यहाँ पे बेल्ट ऐड करते हुए भी चुन्नटे दे सकते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले हम बैक में मैंने दो चुन्नटे इसी तरीके से दे ली है, सेम इसी प्रोसेस से यहाँ पे दो चुन्नटे आप बैक में दे दीजिएगा और इसी तरीके से सेम, और उसके बाद बैक बेल्ट में इसको ऐड कर लीजिएगा। और अभी मैं आपको फ्रंट की बता रही हूँ। फ्रंट में हमने इस तरीके से अपोजिट में दो चुन्नटे बना ली और इसके ऊपर से सिलाई कर दी। और देखिए इस तरीके से हम बेल्ट बनाते जाएंगे, यानी कि चुन्नटे बनाते जाएंगे और इस पर बेल्ट ऐड करते जाएंगे।
ये देखिए, और इस तरीके से ना हमारा बेल्ट, जहाँ पे बेल्ट में हमारे चुन्नटें कमेंगी तो हम एक दो चुन्नटें खोल भी सकते हैं और एक दो चुन्नटें बढ़ा भी सकते हैं और एक ही बार में हमारा बेल्ट प्रॉपरली तैयार हो जाता है। ये देखिए हमने यहाँ पे बेल्ट लगा लिया है और अभी मैं आपको बताती हूँ पीछे का लुक कैसा आया। ये देखिए पीछे भी हमने दो प्लेट दी हैं और अभी मैं आपको बता देती हूँ कि किस तरीके से हमें मोहरी बनाना है। और ये देखिए ये रहा हमारा फैब्रिक, उल्टे साइड में हमने कर लिया। और अब हम यहाँ पे मोहरी बनाएंगे। मोहरी के लिए हमने यहाँ पे बुकरम या फिर पेपर पेस्टिंग जो भी आप यूज करते हो वो ले लो। और इसकी लंबाई हमने 18 इंच ली है और चौड़ाई ये 3 इंच की है। ये देखिए, और इसको इस तरीके से फोल्ड करके सिलाई कर लेनी है। दोनों मोहरी हमें तैयार करनी है ऐसे ही। और जो भी प्यारा सा डिज़ाइन आप चाहते हो मोहरी पे दे सकते हो। और मोहरी का मेज़रमेंट मैं कर रही हूँ, साढ़े छः इंच हमें मोहरी तैयार रखनी है। और यहाँ पे ऊपर से मैंने साढ़े आठ इंच पे मेज़र कर लिया है। और आप अपने पैर के हिसाब से मोहरी ले सकते हो और उससे लगभग डेढ़ इंच ऊपर ज़्यादा लीजिएगा। और ये हमने इस तरीके से शेप दे दिया और शेप देने के बाद हम यहाँ इस तरीके से इसको मिला लेंगे। ऊपर से हम हाफ इंच का इस तरीके से छोड़ते हुए फैब्रिक और इस तरीके से हम मिला लेंगे दोनों साइड के फैब्रिक से। आसन में हमने हाफ इंच छोड़ा है और साइड साइड से लगभग एक डेढ़ इंच हम छोड़ देते हैं। और उसके बाद इस निशान पे हम फिटिंग कर लेंगे और फिटिंग के बाद का लुक मैं आगे आपको ऐड कर देती हूँ। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लीजिएगा। तो मिलते हैं नए वीडियो में नए डिजाइन के साथ और एक प्यारा सा कमेंट जरूर कीजिएगा कि ये कैसी बनी।